अपडेट पबजी न्यू स्टेट गेम इन यूर एंड्रॉइट फोन आज में इस पेशली वे बताना लोग कि जो पबजी न्यू स्टेट गेम है उसे आपको अपडेट कहा से करना है और डाउनलोड भी तरीके से कहा से करना है जो तोपिक है जो अनली एन ओनली फॉर बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूं जो फर्स टाइम गेम को प्ले कर रहा है पबजी निस्टिट गेम या फिर एंड्रॉइट मोबल को फर्स ताइम या पर यूस कर तो अधर ताइम अवेर्नेस नहीं होता है कि हमें कहा से गेम को ड मुझे एक मोटिवेशन बिलता है जिसे मैं आप लोगों के लिए और यूसफुल वीडियो क्रियेट कर सकूँ इंस्टागरम अकॉन का लिंक मैंने वीडियो के डाउन सेट में दिया है वास से जाकि आप डारीकले मेरे अकॉन पर विजिट कर सकते हैं और कुछ भी अगर थाड है रियलमी नर्जो 30 तो इन तीनो ही स्माटफोन में मैं पबजी नुश्टेट गेम को अपडेट करने वालो अपडेट करने के लिए आपको ज़रा कुछ दिमक लगाने के ज़रूतने सिंपल सा आपको प्लेस्टोर पे जाना है और प्लेस्टोर पे जाने के बात यह पर आपको PUBG New State Game को सर्च करना है तो सबसे पले यह है टेकर आपवार 2 इसके बाद है Infinix Note 10 और थर्ड नमबर पर है Realme Narzo 30 यह तीनो ही स्मार्टफोन एक तरीके से गेमिंग स्मार्टफोन है तो अगर आप एक बजट सेग्मेंट गेमिंग स्मार्टफोन सर्च कर रहा है ता आप तीनो में से कोई भी स्मार्टफोन आप पर्चेस कर सकते है यह स्मार्टफोन आपको ओळ्लाइन वानलाइन Brefikard और आमेज़न पर आजली आवेलेबल मिल यह अगर आप गार आप जिरेक्स अथी से परचेस करना अप्डेट करने के बाद ऐसा उप्षिन शो करता है तो इसको मैं साइड मे रुखूँ लेकिन जो टेक्नो पॉर 2 और इन्फिनिक्स नोट 10 है इसमें मैं पब्जी गेम को अप्डेट करूगा तो जब भी गेम का अप्डेट आया तो मेक शूर उसे अप्डेट जरूर करें गेम को अप्डेट गेम को अप्डेट करते है तो इसमें उस गेम में अच्छा का से इम्प्रॉमेंट जएम ने पिलता है जए रुछ जय आन फीछ्छने को इप्ट लिह टी रिच्छने को अप्डेट प्पटेंट शूर कश्टेर गेम तो जो I think यह मेरे साब से कुछ 10 minute का time लेगा अगर मेरा जो internet का speed है यह 25 Mbps है तो इसके basis पर यह 10 minute का time यह आपर consume करेगा So wait here So game को update करने के बाद exactly directly आपको play का option आजाएगा देने इसके बाद directly आपको play option पे tap करके PUBG निश्टर गेम को play करना start करना है तो जब भी आप इस first time अगर आप इस game को play करो तो make sure यहाँ पर आपको account create करना पड़ता है यह important है अगर आप first time इस game को download कर रहे हो update कर बढ़ ले तो यहाँ पर आपको account registration process करना है तो अगर आप हमेशा इस game को play करना चाहते हो यहाँ कि आप दिन में रोज आप game को play करना चाहते हो तो ऐसे में आप अपने google account से google account में जो आपका gmail id है उससे आप link कर सकते हो लेकिन अगर आप sometimes बस जब तक मन करना है यहाँ कि week में एक बार या week में दो बार या अगर आप इस game को play करना चाहते हो एवरी टाम आप कोई gamer person नहीं हो जस डेसंट mood के एसाब से प्ले करना चाहते हो तो ऐसे में आप इसको अपने नॉर्मल facebook account से आप link कर सकते हो तो यह तरीके से safe and safe रहता है तो अननेसेसरी किसी भी platform को हमारा gmail id गूगल account देने की ज़रूरत नहीं है तो आप नॉर्मल facebook application से भी आप इसे लिंक कर सकते हो तो गाइस इसे तरीके से आपको पपजिन इस्टेट गेम को अपडेट करना है तो अगर आपको टॉपिक अच्छा रग हो तो आप डैरेक्ट मुझे इस्टाग्राम पर